अब देखो, इस वीडियो में मैं स्टार्टिंग से ही बताने वाला हूँ कि क्या क्यों शुरुआत हुई थी इस चीज़ की, क्योंकि जिसको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है अभी क्या चल रहा है उसको मैं स्टार्टिंग से बता दूंगा कि क्या क्यों हुआ है, ये किस लिए हो रहा है। अब देखो, इसकी शुरुआत हुई थी संदीप महेश्वरी के एक वीडियो से, जिसमें वो स्कैम को एक्सपोज कर रहे हैं जो एमएलएम कंपनीज होती हैं, जो अपने कोर्सेज बेचने को कहती हैं। एंड ये वीडियो पब्लिश हुई थी दो दिन पहले, आज जो मैं अपलोड कर रहा हूँ इससे दो दिन पहले ये वीडियो संदीप महेश्वरी के चैनल पे अपलोड हुई थी, जिसमें दो लड़के हैं। पहला लड़का बताता है कि मैंने पचास हज़ार रुपये का एक कोर्स खरीदा, जिसमें वो बोल रहे थे कि बिजनेस सिखाएंगे, और वो बहुत ही जाने माने यूट्यूबर है, बहुत ही बड़े यूट्यूबर। इस रेफरेंस से हम लोग समझ जाते हैं कि ये कौन है, किसकी बात कर रहा है। संदीप महेश्वरी ने जब उससे पूछा कि तुम्हारी जो इनकम है, जो हाउस होल्ड इनकम है वो कितनी है, तो उसने बताया मेरे पापा की जो इनकम है वो पंद्रह हज़ार रुपये है। बट इस वीडियो में उस लड़के ने Vivek Bindra का नाम तो नहीं लिया, उसने ऐसा रेफरेंस दिया कि सबसे बड़े यूट्यूब पर बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, जो बिजनेस कोच हैं, बट उसने चाहे नाम ना लिया हो, बट सबको पता है कि ये किसकी बात कर रहा है, वो है Vivek Bindra. वो लड़का बताता है कि मैंने पचास हज़ार का कोर्स ले लिया, जिसमें मुझे लग रहा था कि मैं बिजनेस सीख जाऊँगा, बट जो भी वो आम वीडियोज़ होती हैं यूट्यूब पर जैसा बिजनेस सिखाते हैं, वो भी उसमें भी वैसा ही बिजनेस, कुछ बहुत ही एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के कोई वीडियोज़ नहीं है जिससे हम लोगों को ऐसा कुछ सिखा दें कि हम लोग एंटरप्रेन्योर बन जाएँ। और मेन बात है कि कोई बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव कंटेंट नहीं है जो कि यूट्यूब पे ना हो। इसी सेशन में एक दूसरा भी लड़का होता है जिसने एक तीस हज़ार का कोर्स लिया होता है। वो बताता है कैसे हम लोग इस स्कैम में फंस जाते हैं। पहले तो वो लोग कहते हैं कि ये कोर्स ले लीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा, बट कोर्स को जानने के बाद वो लोग कहते हैं कि इस कोर्स को आप बेचिए दूसरों लोगों को, तभी आपको पैसा मिलेगा। एंड इस लड़के ने भी यही बताया कि वो जो यूट्यूबर हैं सबसे बड़े यूट्यूब पर, जिनका नाम है Vivek Bindra, नाम चाहे नहीं बताया लेकिन रेफरेंस ऐसा दे दिया था कि सबको पता था कि ये किसकी बात कर रहा है। अब इस वीडियो के पब्लिश होने के 24 घंटे बाद ही इन दोनों लड़कों को कॉल्स आने लगते हैं ताकि ये लोग अपना स्टेटमेंट बदल लें। इसको रिवील करते हुए संदीप महेश्वरी अपने कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट लिखते हैं जिसमें वो बताते हैं कैसे उनको कॉल्स आ रही हैं कि अपना जो वीडियो है वो टेक डाउन कर लें, और जो उस वीडियो में दो लड़के थे जिन्होंने अपनी स्टोरी बताई थी उनको भी बहुत ही ज़्यादा फोर्स किया जा रहा है कॉल करके कि वो अपना स्टेटमेंट बदल लें। संदीप महेश्वरी अपने पोस्ट में लिखते हैं कि मेरी टीम बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में है कि वो वीडियो डिलीट कर दें, बट मैं एक बात साफ कर देना चाहता हूँ, मैं किसी भी परिस्थिति में वो वीडियो डिलीट नहीं करूँगा। और जो उस वीडियो में पर्सन है जो कि इस स्कैम को एक्सपोज कर रहे हैं उनको भी बहुत ही ज़्यादा कॉल्स आ रही हैं कि वो अपना स्टेटमेंट चेंज कर लें। एंड मुझे ये फीलिंग आ रही है कि ये बहुत ही बुरा होने वाला है, पर मैं उसके लिए तैयार हूँ क्योंकि मैंने स्टैंड लिया है सोसाइटी के लिए और मुझे पता है कि मैं अकेला नहीं हूँ और आप सभी मेरे साथ हैं। इसके बाद शायद Vivek Bindra की टीम भी उनके घर जाती है संदीप महेश्वरी से बात करने के लिए, जिसका जिक्र वो अपने अगले पोस्ट में करते हैं। बट उस, बट इसके बाद संदीप महेश्वरी ने एक और पोस्ट किया अपने कम्युनिटी पोस्ट पे, जिसमें संदीप सर लिखते हैं, मेरे प्यारे विवेक, एक तरफ से आपने मेरी टीम को लीगल एक्शन की धमकी दी, अभी मैंने आपकी कॉल रिकॉर्डिंग सुनी, और दूसरी तरफ से आपने मेरे घर अपने एम्प्लॉयज़ भेज दिए, वो भी एक बार नहीं बार बार। क्या आपको लगता है सच में कि मैं आपकी धमकियों से डरता हूँ? डरता वो है जो कुछ गलत करता है। मैं अपने फ़ायदे के लिए नहीं बल्कि सबके फ़ायदे के लिए काम करता हूँ और मरते दम तक करता रहूँगा। आप जैसे लाखों मिलकर भी मुझे नहीं रोक सकते, और मुझे अकेले समझने की गलती मत करना। पूरी यूट्यूब कम्युनिटी मेरे साथ है, सारे छोटे और बड़े अब आपको खुलकर एक्सपोज करेंगे, आपका नाम लेकर आपके बड़े बिजनेस को, बड़े बिजनेस के बारे में खुलकर बात करेंगे। किस किस को धमका कर उसका वीडियो डिलीट करवाओगे? एक वीडियो डिलीट होगा, हज़ार वीडियो और बनेगा।
पब्लिक से कोई जीत नहीं सकता, फिर चाहे वो सीएम हो या पीएम ही क्यों ना हो, तुम तो चीज़ ही क्या हो। Now it's public versus Vivek Bindra. Vivek Bindra भी करते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। एंड Vivek Bindra लिखते हैं, संदीप भाई मैंने आपका वीडियो देखा बिग स्कैम एक्सपोज्ड, जिससे आपने कंफर्म कर दिया कि ये भी मुझसे रिलेटेड है। एंड मुझे लगा कि इस पर ओपनली डिस्कस होना चाहिए विद माई ऑफिशियल आईडी, ताकि ऑडियंस के माइंड में कोई भी कंफ्यूजन ना हो। आपने मुझे अपने शो पर इन्वाइट किया था और आपके सवालों के पूरी ईमानदारी से मैंने जवाब दिया था। उसी ईमानदारी से मैं कहना चाहता हूँ कि अगर ऑडियंस के मन में कोई भी सवाल है तो मैं फिर से आपके शो पर आकर इस चीज़ को ओपनली डिस्कस कर सकता हूँ और मैं ये आपको चैलेंज दे रहा हूँ, इसको इसको कीजिए अगर आपके अंदर गट्स हैं रियलिटी को फेस करने। और एंटरप्रेन्योर्स के लिए मैं बहुत ही बड़े इवेंट्स ऑर्गेनाइज करता हूँ जहाँ हज़ारों एंटरप्रेन्योर्स आते हैं, वो खाली हाथ नहीं जाते हैं। और मैं एक M B A course ten days का ला रहा हूँ जिस जिसमें मैं कोई भी चार्ज नहीं कर रहा हूँ। एंड मैं अभी भी आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ, अगर आपके पास कोई भी प्रपोजल हो इस कोर्स को लेकर तो मुझे बताएं। एंड मैं आपके शो पर आकर फेस टू फेस बात करना चाहूँगा इस इस टॉपिक पर। एंड रही बात डराने धमकाने की आपके एम्प्लॉयज़ को, तो ये हमारे कल्चर का पार्ट नहीं है। और अगर किसी ने मेरी टीम में से ये करा है तो मुझे उसका अनएडिट रिकॉर्डिंग भेजें, मैं उसके ऊपर एक्शन लूँगा। आपने मेरा नंबर ब्लॉक किया और मेरी हम्बल रिक्वेस्ट को इतनी बार इग्नोर किया और आपने वीडियो पर से पाँच हज़ार पॉजिटिव कमेंट्स को डिलीट भी कर दिया। मेरे पास स्क्रीनशॉट है उसका। हाँ, ये सच है कि मेरे डायरेक्टर और चीफ स्टाफ आपके घर गए थे। इसका इंटेंशन था कि मैं एक शेड्यूल फिक्स करूँ फॉर ओपन कन्वर्सेशन। और बात है अगर वीडियो डिलीट और लीगल नोटिस भेजने की इन्फ्लुएंसर को, तो जो विदाउट बात करते हैं उनको मुझे ये सब भेजने का राइट है। और डिस्कशन के लिए जब भी आप कॉल करें मैं आ जाऊंगा। पर मुझे पता है कि आपके अंदर गट्स नहीं है रियलिटी फेस करने की। तो भाई लोग, ये था Vivek Bindra का जवाब। एंड इस रिप्लाई के बाद अभी तक किसी भी तरफ से कोई भी पोस्ट नहीं किया गया है, किसी भी तरह का जवाब नहीं दिया गया। बट इसके बाद Vivek Bindra को बहुत ही ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है। उनके comment सेक्शन में विवेक बंदर लिख कर आ रहा है एंड विवेक बंदर स्पैम किया जा रहा है। एंड पूरी यूट्यूब कम्युनिटी Sandeep माहेश्वरी को सपोर्ट कर रही है। मुझे लगता है अगर संदीप माहेश्वरी ने ज़रा सा भी कंटेंट किसी यूट्यूबर लाइक Vivek Bindra का अगर थोड़ा भी कंटेंट यूज़ कर लिया होता तो अब तक संदीप माहेश्वरी की वीडियो टेक डाउन हो चुकी होती। बट उस एक्सपोज वीडियो में भी संदीप माहेश्वरी ने खुलकर Vivek Bindra के बारे में कुछ भी नहीं कहा था। बट now Sandeep Maheshwari ने खुद खुद कहा है कि अब खुली बात होगी, आपका नाम लेके और आपका बड़ा बिजनेस का नाम लेके। तुम बताओ तुम किसकी तरफ हो, संदीप माहेश्वरी की तरफ या Vivek Bindra की तरफ? एंड मेरा पॉइंट ऑफ व्यू इस टॉपिक पर यह है कि ये जो भी हो रहा है बहुत ही अच्छा हो रहा है। या मैं Vivek Bindra की वीडियो देखता था जो केस स्टडी बनाते थे पहले, वो अच्छी होती थी, ऐसा नहीं है। बट ये जो बिज़नेस का कोर्सेज सेल करने का, अगर ये सच है तो ये एकदम सही हो रहा है।